So welcome back to channel guys आप लोग देख रहे हो मुसाफिर की एक और नई वीडियो और आप लोगों के लिए आज एक और नई वीडियो पोलो की मैं लेके आ चुका हूँ। सो, आज की जो ये वीडियो है ये बहुत सारी मतलब कहते हैं ना जो लोगों के क्वेश्चन होते हैं जिनके दिमाग में ये चीज़ रहता है तो उनका जो है आज उनको ये जवाब मिल जाएगा। तो जिन जिन लोगों को नहीं पता है भाई मैंने जो है अभी पोलो खरीदी थी it's a pre owned Polo it's a 2020 दिसंबर की ये मैन्युफैक्चरिंग एंड रजिस्टर्ड जो है ये 2021 है ठीक है? तो भाई जो मेरे को गाड़ी का नंबर मिला था वो ये था ठीक है? झारखंड की नंबर की ये गाड़ी थी और झारखंड के ही हमारे भाई थे जिनसे मैंने ये गाड़ी परचेज़ करी थी, ठीक है? तो मैंने आप लोगों को उस टाइम पे भी कहा था कि भैया इस बारी जो भी चीज़ इस सीरीज़ पे चलेगी वो सब कुछ लीगल होगी, आप लोग ये सब काम करवा के अपनी गाड़ी को रोड पे निकाल के मज़े से जो है गाड़ी चला सकते हो। तो उसमें से एक चीज़ जो क्रुशियल थी वो ये चीज़ थी कि लोग मेरे से ये पूछ रहे थे कि क्या भैया आप झारखंड की गाड़ी को दिल्ली में चलाओगे तो क्या कोई दिक्कत आ सकती है, कोई किसी तरीके की कोई परेशानी आएगी कि नहीं आएगी? तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था। और अगर आप लोग मेरी गाड़ियों की तरफ़ देखते हो तो मेरे पास ऑलरेडी एक यू पी एटी फाइव की गाड़ी है, यानी कि मथुरा की गाड़ी है, और दूसरी गाड़ी जो मेरे पास है वो है पी बी टेन यानी कि हमारी लुधियाना की। और जो मेरी अपनी आई ट्वेंटी है वो दिल्ली रजिस्टर्ड ही है। तो भाई एक क्वेश्चन ये बड़ा आ रहा था कि भैया झारखंड की गाड़ी है, आपके नाम पे कैसे होगी, कैसे क्या होगा, कैसे क्या नहीं हो पाएगा। तो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, एक ऑप्शन जो होता है आप लोगों के पास, अगर आप लोग पैसा खर्च नहीं करना चाहते ज़्यादा और आप चाहते हो कि हाँ उसी स्टेट में आपका रजिस्ट्रेशन हो जाए, तो केयर ऑफ बोला जाता है। केयर ऑफ जो है वो एक टर्म है, आप लोग अगर गूगल में सर्च करोगे तो उसके बारे में आपको और पता चल जाएगा। उसके बारे में ज़्यादा चीज़ें आप लोगों को नहीं बताऊँगा, लेकिन I hope कि आप लोग इस बारे में समझ सकते हो, ठीक है। अब दूसरा ऑप्शन क्या होता है, दूसरा ऑप्शन ये होता है कि आप लोग जो है उसको अपने करंट स्टेट में, यानी कि जिस स्टेट में आप लोग रहते हैं उसमें आप लोग जो है अपनी गाड़ी को रजिस्टर करा सकते हो। इन माई केस मेरी गाड़ी जो थी वो झारखंड नंबर थी और मैं इसको दिल्ली में रजिस्टर कराना चाहता था। दिल्ली के अंदर भी बहुत सारे आरटीओ, जैसे मॉल रोड हो गया, जैसे आप लोगों ने मेरी जो किया देखी थी D L eleven C C वाला जो चीज़ था, तो दैट वॉज मॉल रोड. और अगर आप लोग मेरे दिल्ली का अभी करंटली वाले के बाद में बारे में बात करते हैं मेरी आई ट्वेंटी, तो वो जनकपुरी आरटीओ से है। अब इस वाली गाड़ी को मैं जो हूँ चाहता तो झारखंड नंबर रख सकता था, देर वॉज नो प्रॉब्लम, लेकिन झारखंड मेरी रीच से थोड़ा ज़्यादा दूर है और कभी अगर आगे चल के मुझे कुछ भी अगर पेपर वर्क या कुछ भी कराना हो तो उसमें थोड़ी सी दिक्कत आ सकती थी, जिसकी वजह से मैंने ऑप्ट किया कि मैं इस गाड़ी को दिल्ली रजिस्टर कराऊंगा। अब सबसे क्रूशियल क्वेश्चन कि भैया अगर आप इसको दिल्ली रजिस्टर कराते हो तो क्या-क्या चीज़ें होती है और कैसे क्या चीज़ वर्किंग होती है। तो मैं पहली चीज़ आप लोगों को बताना चाहूँगा, दिल्ली में अगर आप लोग अपनी गाड़ी रजिस्टर कराना चाहते हो, स्पेशली पेट्रोल गाड़ी, डीजल गाड़ियों का बिल्कुल जो है वो नहीं हो पाता, जितना मुझे पता है डीजल गाड़ी आप लोग दिल्ली के अंदर रजिस्टर नहीं करा सकते हो। पेट्रोल गाड़ी भी आप लोग वो रजिस्टर करा सकते हो जो बी एस सिक्स हो और प्लस उसका ईयर जो है वो लोग देखते हैं और उसके अकॉर्डिंग जो है आपका होता है, ठीक है। तो आप बोलोगे भाई ये तो बड़ा आसान चीज़ है यार, अगर मैंने कहीं यहाँ से गाड़ी खरीदी यहाँ पर रजिस्टर करा लो, बहुत बढ़िया। तो भाई ये जितना ईजी दिखता है उतना ईजी नहीं है। आप लोगों ने एक बारी रोड टैक्स भरा है झारखंड के अंदर, और अगर फॉर एग्जांपल इस गाड़ी का अगर रोड टैक्स फॉर एग्जांपल अगर हम उठाते हैं पचपन हज़ार या साठ हज़ार रुपये उस टाइम पे रोड टैक्स रहा होगा, तो अगर आप दिल्ली में आते हो तो दिल्ली में इसके देखते हैं लोग, उसमें डाल के अपने कंप्यूटर में डाल के देखते हैं कि इसका कितना टाइम का जो है वो हो चुका पीरियड। जैसे अगर मेरी गाड़ी के बारे में बात करोगे तो दो साल इसमें कंप्लीट होने वाले हैं, तो वो इस चीज़ को पूरे सिनेरियो को जो है चेक करते हैं।
और उसके बाद जो है आपका टैक्स तैयार होता है। और भाई जो भी आप लोगों का ये टैक्स तैयार होता है, ये आप लोगों की जो इनवॉइस होती है, यानी कि जो कार की परचेस वैल्यू होती है, उसका साढ़े छः परसेंट जो है वो दिल्ली में देखा जाता है, ठीक है भाई। और उसके बाद जो है आप लोग इस चीज़ को पूरे अपने नाम पे करा सकते हो। तो हाँ, मेरे को अपनी गाड़ी दिल्ली के नाम पे करवा के मेरे को महंगी पड़ी है, लेकिन अगेन मैं टेंशन फ्री हो गया, मुझे कोई टेंशन नहीं है, मुझे कहीं नहीं जाना है। मेरा आरटीओ द्वारका वाला आ गया डी एल नाइन सी, तो मेरे लिए एक प्लस पॉइंट जो है ये निकल के आया था, ठीक है। तो अब मैं आप लोगों को कमाल की चीज़ दिखाता हूँ भाई कि मुसाफिर भैया की गाड़ी का नंबर क्या मिला है। तो भाई देखो, आप बोलोगे भैया अठहत्तर ग्यारह क्यों नहीं लिया आपने, D L nine C B A four four six two क्यों लिया? तो भाई इसका बड़ा ईजी सा जवाब मैं आप लोगों को ये देना चाहूँगा कि इसमें मैं फैंसी नंबर नहीं ले सकता था और अपना वाला जो अठहत्तर ग्यारह नंबर है वो मेरे पास चॉइस नहीं होती, उनके कंप्यूटर से ऑटोमेटेड होता है, जो भी सीरीज चल रही होती है उसी के अकॉर्डिंग आप लोगों को जो है नंबर मिलता है, ठीक है भाई। और इसी के साथ साथ मेरी इस गाड़ी का इंश्योरेंस भी ड्यू होने वाला था, तो मैंने कहते हैं ना कि एक सोने में सुहागा वाली चीज़ हो गई, तो मैंने इसका इंश्योरेंस भी करवा लिया, ठीक है। तो भाई ऐसे ही अगर आप लोग भी सोचते हो कि आप लोगों को अपनी गाड़ी करानी है, स्पेशली अगर आपकी गाड़ी बी एस सिक्स है और आपका बिल्कुल लेटेस्ट मॉडल है, एक दो साल पुरानी गाड़ी है, तो बिल्कुल आप दिल्ली के अंदर रजिस्टर करा सकते हो। कुछ टाइम पहले एक चीज़ आई थी कि भाई दिल्ली में आप लोग गाड़ी रजिस्टर नहीं करा सकते हो। आ, मैं भी उस बारे में डाइसी था, लेकिन मैंने पहले आर टी ओ से सब कुछ पता किया और उसके बाद मैंने ये वर्किंग कराई, ठीक है। अब बात करते हैं कि अगर आप लोग ये ट्रांसफ़र कराने का सोच रहे हो और आप फॉर एग्जाम्पल महाराष्ट्र रहते हो या फिर कहीं कहीं पर रहते हो जहाँ पर भी आपकी गाड़ी जो है रजिस्टर हो सकती है दिल्ली में लाकर, या अगेन हर स्टेट से इधर लाके आप रजिस्टर गाड़ी नहीं कर सकते, ये बहुत क्लियरली मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा। और हर जगह की एनओसी भी निकटती है। तो भाई एनओसी जो होती है उसको बोलते हैं नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट। और ये जो है जिन भाई से मैंने गाड़ी खरीदी जो झारखंड में रहते थे, उन्होंने ये एनओसी जो है मेरे को अवेलेबल कराई, इसके पैसे उन्होंने ही दिए। और इस एनओसी का पार्ट बहुत चीज़ें होती है जिसमें देखा जाता है किसी तरीके का कोई क्लेम तो नहीं है, किसी तरीके का कोई लोन तो नहीं है, किसी तरीके का कोई केस तो नहीं है गाड़ी के ऊपर, जो कि वहाँ के पुलिस स्टेशन वाले भी जो है वो क्लियर करके आप लोगों को एनओसी जो है अवेलेबल कराते हैं और उसके बाद वो एनओसी आप लोगों को मिलती है। अगर आप लोग गाड़ी ट्रांसफर कराने का सोच रहे हो तो अगर आप लोगों को जो फॉर्म चाहिए होते हैं वो मैं बता देता हूँ। आप लोगों को फॉर्म चाहिए अट्ठाईस उनतीस तीस, ये फॉर्म आप लोगों के लगता है। अट्ठाईस फॉर्म भाई की तरफ से आएगा जो आप लोगों को गाड़ी के एनओसी दे रहे हैं, प्लस एनओसी, मतलब अट्ठाईस फॉर्म और एनओसी उनकी तरफ से आता है, उनका आधार कार्ड आता है, उसमें साइन आता है, और साथ ही साथ में यहाँ पर आप उनतीस तीस भराते हो, जिसका मतलब ये है कि आप जो है उस गाड़ी के सेकंड ओनर वो आपको सेल कर रहे हैं और आप उसको बाय कर रहे हो, ठीक है। यहाँ पर लाने के बाद दो तरीके हैं, अगर आप लोग वर्किंग करना चाहो, या तो आप लोग डायरेक्टली जाके इस चीज़ की वर्किंग करा सकते हो। दूसरा तरीका होता है आप लोग एजेंट की मदद ले सकते हो, जो कि आप लोग की रिलायबिलिटी के लिए होता है, कहीं ना कहीं आपको हेल्प करता है। जिनके पास थोड़ा टाइम कम है उनके लिए वो काफ़ी बेनिफिशियल होता है और उनकी हेल्प लेना कोई गलत नहीं है भाई। अगर किसी बंदे को उस चीज़ के बारे में ज़्यादा नॉलेज है तो आप लोग जो है हेल्प ले सकते हो। थोड़ा सा आपका पैसा ज़रूर लगेगा, लेकिन it will be sorted out, ठीक है। तो भाई ऐसी कुछ स्टोरी है। और अब जो है अपनी गाड़ी जो है वो अभी भी सेकंड ओनर ही है। मैं ये बताना चाहूँगा, कई सारे लोग सोचेंगे दिल्ली रजिस्टर हो गई तो ये फर्स्ट ओनर बन जाएगी, ऐसा नहीं है भाई। मेरी गाड़ी स्टिल सेकंड ओनर है, लेकिन प्लस पॉइंट क्या है, अब दिल्ली का रजिस्ट्रेशन आ गया है, दिल्ली का इंश्योरेंस आ गया है, दिल्ली का जो आपका इंश्योरेंस होने के बाद थर्ड पार्टी जो होता है वो भी मैंने करवाया। मैं चाहता तो अपनी पुरानी उससे ले सकता था थर्ड पार्टी को, लेकिन मैंने उसके लिए ऑप्ट नहीं किया, मैंने थर्ड पार्टी फिर से कराया। इंश्योरेंस मेरे को थोड़ा सा महंगा पड़ा, जैसा मैंने बोला गाड़ी जब मैंने ली है तो थोड़ी थोड़ी हर चीज़ में मेरे को थोड़ी थोड़ी महंगी पड़ी है। लेकिन भाई the best thing about it कि जैसा मैं चाहता था वैसे ही सारी चीज़ें वर्किंग हो गई, और लीगली जब आप हर चीज़ कर रहे हैं तो भाई ये चीज़ भी करना बनता है। तो I hope आप लोगों को जो है ये चीज़ जो है समझ आई होगी। तो भाई ये मैं आप लोगों के लिए भी बोलना चाहूँगा, ठीक है। और यहाँ पर देखो भाई बहुत सारी बिल्लियाँ है भाई हमारी सोसाइटी में ना, और देखो ये तो थोड़ा सा ना एग्रेसिव सी रहती है ये वाली बिल्ली ना, मैंने हमेशा देखा है। तो भाई हाँ, यही है आज की स्टोरी आप लोगों के लिए न्यू अपडेट कि भैया अपनी गाड़ी जो है वो दिल्ली रजिस्टर हो चुकी है। मैंने आप लोगों को पूरी वीडियो में बता दिया कैसे आप लोग कैसे वर्किंग करवा सकते हैं। ये एनओसी वाला पार्ट बहुत क्रूशल है, ये आप लोग ज़रूर करवाएं, उसी के बाद आप वर्किंग हो सकती है। अगर आप किसी भी स्टेट में रहते हैं एक्स वाई जेड, पहले वहाँ पर आप पूछो कि दूसरी स्टेट से जहाँ से आपने गाड़ी लेके आनी है तो यहाँ पर वो आप लोगों की गाड़ी रजिस्टर हो पाएगी कि नहीं हो पाएगी। दिल्ली का मैंने आप लोगों को सीन बता दिया और I hope आप लोगों को जो है पूरा आइडिया मिल गया। तो इस वीडियो को एंड करने से पहले मैं आप लोगों को कुछ क्रूशियल पार्ट फिर से बताना चाहूँगा, ये आप लोग बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा, आप लोगों को दिमाग में जो है ये चीज़ बैठानी है। अगर आपका एक्स वाई जेड किसी भी स्टेट का इंश्योरेंस है और अगर आप लोग उसको करंट स्टेट में जो है वर्किंग करवाते हैं तो आप लोगों को इंश्योरेंस ट्रांसफ़र भी लेना पड़ता है थर्ड पार्टी के लिए, ठीक है। अगर आपने थर्ड पार्टी उधर भर रखा है तो आपको इधर पहले उसको ट्रांसफ़र कराना पड़ेगा। और समझ गया ना भाई, एक होता है अपना डैमेज, एक होता है दूसरे बंदे का डैमेज। तो दूसरे बंदे का जो डैमेज होता है अगर उसके बिना आप लोग दिल्ली में चल रहे होंगे तो आपका चालान हो जाएगा, इस चीज़ को ज़रूर समझना। बाकी दूसरी चीज़ मैंने जो आपको चीज़ बताई री रजिस्टर होने वाली चीज़, साढ़े छः परसेंट जो आपके इनवॉइस की कॉस्ट है या कार की जो कॉस्ट के ऊपर है वो आप लोगों का जो कॉस्ट होता है इसका मतलब साढ़े छः परसेंट लिया जाता है। और ये आप जैसे ही कंप्यूटर में वो डालेंगे आपका बन के आ जाता है। तो ये बड़ी क्रूशल चीज़ है, इन पॉइंटों को आप लोग ज़रूर समझना। और ये बड़ी आ, कहते हैं ना कि आ, घुमाने वाली चीज़ है, कभी आप लोगों को मदद नहीं करेगा। तो भाई ये आप लोगों को मैंने अपने थ्रू बता दिया। अगर कोई बंदा जो जिसको हेल्प मिल सकती है इस चीज़ से, प्लीज़ उसके साथ ज़रूर शेयर करना। और बाकी भाई गाड़ी का इंस्पेक्शन होता है, जो मेजर चीज़ मैंने आप लोगों को नहीं बताई, मैं अभी क्लियरली आप लोगों को बताता हूँ। जब आप लोगों का ये पूरा प्रोसेस हो रहा होता है दिल्ली में, जब आपकी गाड़ी रजिस्टर हो रही होती है, तो तब जिनकी ये गाड़ी है, मतलब जिनकी ये गाड़ी है, जिन्होंने आपको एनओसी दी, उनका कोई इसमें क्या बोलते हैं यूज़ नहीं रह जाता। जो मेन यूज़ रहता है वो आपका रहता है, आपकी गाड़ी की इंस्पेक्शन होती है और उसी के बाद आपका रोड टैक्स भरवाया जाता है। तो ये क्रूशल चीज़ें ज़रूर समझना, पूरे पेपर वर्क लगेगा, उसके बाद इसका इंस्पेक्शन होगा, उसके बाद वर्किंग होगी। ऐसा नहीं है ख़राब गाड़ी लेके आ जाओगे और ऐसे ही पास कर देंगे। तो इस चीज़ के बारे में I hope आप लोग समझ गए हो। कैसी लगी आज की ये छोटी क्रिस्प अच्छी वीडियो, जरूर मेरे को लाइक शेयर कमेंट करके बताना। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब करो, इंस्टाग्राम में फॉलो करना लिखो मुसाफिर अठहत्तर ग्यारह, फेसबुक में फॉलो करना लिखिए मुसाफिर कार्स। आज का ये व्लॉग यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं नई वीडियो के साथ। So till then keep watching and bye bye.